चनले सूपर किंग्स वर्सिस मुंबा इंडियंस के बीच खेला गया टाटा इप्यल 2022 का धमाकेदार मुकाबला सांसे रोक देने वाले इस मुकाबले में महेंदर सिंग धोनी ने आखरी गेंद पर चोका मार कर चनले सूपर किंग्स को सीजन की दूसरी जीत दिलाया और मुंबा इंडियंस पाँच बार की चैंपियन खिताबी टीम एक जीत के लिए तरस गई सीजन साथ मुकाबले लगातार हारी दोस्तो रोई शर्माय कफ्तानी वाले मुंबा इंडियंस की टीम कितनी बुरी हालत हो सकती है किसी ने ये नहीं सोचा होगा साथ मैच तुक्य से भी कोई टीम एक ने एक मैच जीत ही लेती है लेकिन मुंबा इंडियंस साथ मैच लगातार हारी इस मुकाबले में जीत ही गए ते जिस साबसे आखरी ओवर बन चुका था लेगन वहां सही महेंदर सिंग धोनी ने अपने बलें से कमाल दिखाते वी चन्नाई सूपर किंग्स को इस सीजन की दूसरी जीत दिलाई और मुंबा इनेस की टीम को साथ वी हार क्या हुआ मैदान पर किस तरीके से आखरी ओवर तक की नौबत आई और आखरी ओवर में आखरी गेंद पर चोकी की आवश्यक्ता थी और महेंदर सिंग धोनी ने बैतरी शॉट लगाते वे चार रंज से जीत रही सारी जान करें आप सभी को देंगे लेकिन अगर आप चैनल पर नहीं सब्सक्राइब नहीं के तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर देजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पासके चन्ने सुपरकेंस वर्चेस मुंबाइ इनिस के बीच ये महा मुकाबला खेला गया दोस्तो शानदार मैदान डीवाई पाटिल स्पोर्ट्स अकेडबी मुंबाइ की मैदान पर दोनों टीमें सीजन कुछ खास करने ही पाए तो इसी बज़े से दोनों डीमों के उस अश्मिन टाइमार मिल्स जैसे गेंदवाजों को बाहर बिठाया तो टीम में एंट्री कराई रेतिक शोकीन राइली मेरेड और डैनिल सैंस की जहां पूरी प्लेंग लेवन ती रोई शर्मा इशान किशन ड्याट ब्रैवेस सुरुकुमार यादब तिलक बर्मा कीरन पु जब भी दोस्तों मुंबाई और चन्ने आमने सामने होते हैं टकर तो काटे की होती होती यह बात तो तो तहे हैं तो डीवाई पाटिरे स्पोर्ट सेकेडि मुंबाई के मैदान पर कप्तान जविंदर जड़ेज याने टॉस जितकर पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया मुंबाई इंडियस की टीम पहले बल्ले बाजी करते हैं वे सुरिफ 155 न याने की 155 का स्कोर बना पाई 7 विकेट के नुकसान पर जहां पर रोई शर्मा और इशान किशन बिना खाता खोले मुकेस चोधरी का शिकार होई इस बार चैने सुपर किंग्स की टीम अपने 14 करोड के प्लेट दीपक चेहर की बहुत कमी खलती नज़र आ रही है लेकिन आए शायद दोस्तों मुकेस चोधरी ने वो कमी नहीं खल ले दी क्यूंकि पावर फ्ले में तीन विकेट चटका है मुकेस चोधरी ने तीन और इंपोर्टेंट विकेट पहले ओवर में रोई शर्मा को दूसरी गेंद पर चलता किया उसकी बाद उसी पहले ओवर की आखरी गेंद पर इशान किशन को पहली ही गेंद पर चलता कर दिया था मुकेस चोधरी ने रोई शुर्मा कैच पकड़वाया था मिशिल सैटनर को बड़ा सान सा वो कैच था और इशान किशन को तो किलीन बोल्ड कर दिया था नमबर तीन पर आए जोयल ब्रैविस अपने आपको सैट कर पाते इसलिए तीसरे ओवर के आखरी गेंज पर दोसुट जोयल ब्रैविस भी दूसरे ओवर के चटी गेंज जो तीसरे ओवर की चटी गेंज थी वहां तेईस रन मुंबा इन्यास के स्कोर था वहां पर रूंका विकड गड़ जाता है साथ गेंदों में चार रन मनाकर बेबी ये वी वापिस जाते पवेलियन मुकेस चौधरी ने शुर्वाती दो तिन ओबर के अंदर यहां पर तीन बड़े बले बाजों को पवेलियन का रास्त दिखाया फिर सुरी कुमार यादव और तिलक पर्मा के सुरी कुमार यादव तीन चोके की मदस से खेलते हैं इस बीच उनका स्ट्रैक रेट 152 का रहता है मिचल सेंटनर उनका विकड़ चटकाते हैं मुकेस चौधरी उनका पगड़ते हैं क्याच यहां पर मुकेस चौधरी का नाम आता लेकिन दो सुरी कुमार यादव बहुत भैतरे इंपस खेले थे युद दोनें बलिवाज विच करिब 38 रंगी पाटनरशीप होती है जारे सोखिन 25 बें 25 बाट मैच में देशेंट ब्रावसाने अंका आउट करते हैं दूसरे चोड़ सी तिलक वर्मा एक नाबाद पारी खेलते हैं नाबाद और बड़ी ज़्यादा उमीद थी लेकिन 9 गेंदों पर 14 रन मना कर पॉलाट आउट जाते हैं एक चोक एक छकी की मदद से बड़े ही शातिर तरीके से शियम दूबे मैदान में बाउंडरी की गिदम पास खड़े होते हैं अमपार के पीछे और वो कैश पकड़ लेते हैं महिस तिक्षा तो ब्रावो ने चार ओवर में 36 रन देते वे दो विकेट मिचिल सेंटनर ने एक विकेट चटका है महिस तिक्षाना ने एक विकेट टोटल मुममे इनियस 157 विकेट के नुकसान पर छोटा स्कोर है लेकिन डिफेंडेबल स्कोर है जैसे बुमरा जैसे गिनबाजों के उसके बाद इन्हों बाहर बेठा दिया गया था तो आज इन्हों ने जब अदस्त वापसी करी और चार विकेट चटका है लेकिन आखरी के ओवर में जैदेव नाटकट ने जो रन नहीं देने चे थे वो रन देते वे चैने सुपर किंग्स को सीजन की दूसरी जीत दे दी इतुराज गायकवाड को पहली गेंद पर डैनिल सैम्स ने चलता कर दिया था पहली गेंद पर किलीन बोल्ड पहली ही गेंद पर तिलक वर्मा ने वो कैश पकड़ा था फिर रॉबिन उथपपा और मिचिल सैंटनर को भेजा गये हैं हाँ पर मोहिन अली की जगे पर मिचि चलती है नोवे ओवर की समापती तक 66 रन के स्कोर पर रॉबिन उथपपा का विकेट आता है रॉबिन उथपपा 25 बोल में 30 रन यानि कि 25 गेंदों में तीस रन दो चोके दो चके की मदद से होते हैं आउट जैदे वनाटकट लेते हैं रॉबिन उथपा का विकेट और खुश नजर आते हैं और अपने आपको कुछ न कुछ कहके जाते हैं अमबाती रैडू पैस गेंदों में 40 रन के एक बड़ी पारी खेलते हैं दो चोके तीन चके की मदद से लेकिन इन से पहले तेरी वे ओवर की पांचवी गेंद अठासी रन पर गिरता है शिवम दूब आउट हो जाते हैं 15 वे ओवर की पांचवी गेंद 102 रन पर मुकाबला पूरी तरीके से फस्ट चुका था क्यूंकि गेंद बाज़ों निकाल कर रख देते हैं मुकाबला आपको बताएं रितिक शोकीन नाज जो गेंद बाजी करी है मिडल ओवर में चार ओवर में सिरी 23 र बन होता है महींदर सिंग और जोहनए प्रेटीर इस मैदान पर होते हैं अच्छादा गिरियूंद पर लगाते हैं 22 रन च्छकी की मदशतें और जब जो जोइन प्रेटीरियूज़ आपस और यहां से और गेंद इसी दोस्तों जैदेव उनाट कट के हाथ में पहली गेंद पर ही जोने प्रेटिरियस का विकट मिल जाता है और यह बहुत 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 विकट होता लपी डबलू के रूप में हो गए फिर चौथी गेंद पर आता है एक चोका अब इसके साथ दोस्तों आठ यहां से देखा जाए तो छे रन की अब दरकार थी क्यूंकि सोला रन के बाद च्छका मारा तो अब दस रन के बाद एक चोका लगा दिया अब छे रन की दरकार लास्ट की दो गेंदों पर पां अदाज में खेलते हैं और वो गेंद जाती सिदा बाउंडरी के बाहर और आखरी गेंद पर हो जाता है चोका इस तरीके से आखरी के ओवर में जो 17 रन चाहिए थी वो चेस कर लेते हैं महेंदर सिंग दोनी अपने दम पर टीम चैने सूपर किंग्स को जीत दिलाते हैं ती जीती है तीन विकेट से तो चेने सूपर किंग्स को फायदा मिला है यहां पर वैसे तो उनका जादो कुछ हुआ नहीं पोइंस टेवले लेकिन ये बात पह है मुंबई अब आगे नहीं जा पाएगी प्लेओफ की रेस से अभी से बाहर हो गई है जहां पर मुंबई साथ म नौए पर चेने और दसवे पर मुंबई इंडियांस की टीम है और इंज कैप की लिस्ट की बात करें तो और इंज कैप इस समय जौस बटलर के सर पर ही सजीव ये 375 रन उन्होंने मार रहे च्छे मैचों के दोरान और परपल कैप 6 मैचों में 17 विकेट के साथ यहां पर हैं पांच मैचों में 232 रन के साथ उनकी एवरेज बहुत भैतरी ने तुमही चन्ने की गेंदबास ड्वेन बरावो तीसे नुमबर पर आ गए हैं साथ मैचों 12 विकेट के साथ परपल कैप की लिस्ट में तो यह तो दोस्तों चन्ने वर्सिस मंबई के महा मुकाबले का हा अंकारी पसंद आए होगी महेंदर सिंग धोनी ने अकेले दंबर मैच जिताया नेक्स्ट नैन स्पोर्ट्स के लिए